नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा। देखिए, हिंदी साहित्य का जो इतिहास है ये प्राचीन काल से लिखा हुआ आ रहा है या लिखने की परंपरा रही है, लेकिन आधुनिक काल में इसका परिवर्तन हुआ और आधुनिक काल में जो परिवर्तन हुआ उसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपनाया गया। यानी आधुनिक काल में जो हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन परंपरा है उसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपनाकर और प्राचीन रचनाओं को आधार बनाकर इतिहास लिखने की कोशिश की गई है। तो आइए हम उसी के बारे में यहाँ जानते हैं। सबसे पहले लेखन काल की अगर बात करें तो क्योंकि हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन बहुत लंबे समय से लिखा जा रहा है तो हम इसको जानने के लिए मुख्य तौर पर तीन भागों में बांटेंगे या तीन काल में हम इसे विभाजित करेंगे। सबसे पहले है आरंभिक काल, उसके बाद मध्य काल और फिर है विकास काल। सबसे पहले हम आरंभिक काल के बारे में जानेंगे कि आरंभिक काल में कौन सी रचनाएँ संकलित की गई हैं और क्या वो प्रमाणिक है या नहीं है, तो ये हमें इसमें बताना है। तो आइए जानते हैं। देखिए, आरंभिक काल में जो रचनाएँ हैं, सबसे पहले है चौरासी वैष्णव की वार्ता। चौरासी वैष्णव की वार्ता के अंतर्गत चौरासी वैष्णव कवियों को शामिल किया गया है और ये किसने लिखी है? गोकुलनाथ के। ये दोनों ही रचनाएँ गोकुलनाथ की है। दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, ये दोनों ही रचनाएँ गोकुलनाथ ने लिखी है, लेकिन इसमें चौरासी वैष्णव है और इसमें दो सौ बावन, परंतु इनके भी ना तो जीवन के बारे में कुछ पुख्ता प्रमाण मिलते हैं, ना ही इनके कालक्रम के बारे में कुछ पुख्ता प्रमाण मिलते हैं। तो यहाँ पर ये बात ध्यान में रखनी है कि जो आरंभिक काल की रचनाएँ हैं उनमें मुख्य तौर पर जो कवि शामिल हुए हैं या जिन कवियों ने रचना की है उनके ना तो कालक्रम के अनुसार हुई है, ना ही उसकी विषय वस्तु आदि व्यवस्थित तरीके से विवेचित की जा सकती है। तो यहाँ पर इन बातों का आपको ध्यान में रखना है कि ये क्यों प्रमाणिक नहीं है। जो नाभादास है इनकी रचना है भक्तमाल, हरि राय की रचना है कविमाल, कालिदास त्रिवेदी की रचना है कालिदास हजारा, हरीश चंद्र की रचना है सुंदरी तिलक और ध्रुवदास की रचना है भक्त नामावली। अब देखिए, ये जो इतिहास ग्रंथ हमें मिलते हैं हिंदी साहित्य के, इनके अंतर्गत ये जो रचनाएँ हैं इनके बारे में ना तो ये प्रमाणिक रूप से उपलब्ध हैं, ना ही इनका कालक्रम स्पष्ट है, ना ही इन भक्त कवियों द्वारा अपने निजी जीवन की सूचना दी गई है। यानी गोकुलनाथ ने अपनी रचनाओं में जिन कवियों को संकलित किया है उनके प्रमाणिक और अप्रमाणिक पर मतभेद हैं, यानी ये प्रमाणिक नहीं है। उसके बाद जो नाभादास की रचना है भक्तमाल, इसमें भी जो शामिल किए गए कवि हैं, उन कवियों के बारे में भी पुख्ता प्रमाण हमें नहीं मिलते। तो इस तरह से इस काल की सभी रचनाओं को अगर हम देखें तो इसमें या तो ये रचनाएँ मिली ही नहीं, या ये रचनाएँ नष्ट हो गई, या किसी न किसी व्यक्तिगत जो निजी पुस्तकालय है उसमें रचनाएँ हैं। तो यहाँ पर ये वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित विवेचन नहीं होगा अगर हम हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन में आरंभिक काल की रचनाओं को शामिल करें। लेकिन फिर भी क्योंकि ये रचनाएँ हिंदी साहित्य से जुड़ी हुई हैं, इसीलिए कहीं ना कहीं ये वो समय है या ये वो रचनाएँ हैं जहाँ हिंदी साहित्य अंकुरित हो रहा था, इसीलिए हम इसे पूर्ण रूप से नकार नहीं सकते, बल्कि हम इन्हें बाह्य साक्ष्य के रूप में स्वीकार कर सकते हैं। यानी बाहरी जो हमें साक्ष्य मिलते हैं उसमें हम इन्हें शामिल कर सकते हैं हिंदी साहित्य लेखन परंपरा में। इसके बाद है मध्यकाल। जो मध्यकाल है इसमें सबसे पहले जो साहित्यकार हैं वो है गार्सा द तासी। ये फ्रांसीसी विद्वान थे, फ्रेंच भाषा के ज्ञाता थे, फ्रांस के रहने वाले थे। इनकी जो पुस्तक है वो है इस्तवार द ला लिटरेचर हिंदुस्तानी। इसमें इन्होंने लगभग उर्दू के 338 कवि और हिंदी के बहत्तर कवियों का वर्णन किया है। देखिए, ध्यान देने योग्य बात क्या है कि इन्होंने जो पुस्तक लिखी वो हिंदुस्तानी कवियों के बारे में लिखी या हिंदुस्तानी इतिहास लेखन के बारे में लिखी, लेकिन इसमें केवल कवि हिंदी के बेहतर ही थे। इसीलिए क्योंकि इन्होंने हिंदी और उर्दू को मिश्रित कर दिया था, इकट्ठा कर दिया था, क्योंकि जो हिंदुस्तानी भाषा है वो केवल हिंदी के लिए नहीं बल्कि उर्दू के लिए भी इस्तेमाल की जाती थी। इसी कारण इन्होंने जो कवियों का वर्णन किया है वो भी प्रमाणिक नहीं माना जा सकता, क्योंकि इसमें ना तो काल विभाजन इन्होंने किया है और ना ही साहित्य की विशेषताओं का वर्णन इन्होंने अपने इस ग्रंथ में किया है। लेकिन फिर भी हिंदी साहित्य के लिए ये ग्रंथ बहुत ही महत्वपूर्ण है। कारण क्या है? क्योंकि ये पहला ग्रंथ है जिसमें सिलसिलेवार तरीके से कुछ संकलित करने का प्रयास इन्होंने किया है। इन्होंने इस ग्रंथ में जो बहत्तर कवि और उर्दू के जो 338 कवि लिए हैं, इसमें इन्होंने क्या किया कि वर्ण क्रमानुसार पद्धति का प्रयोग किया है। यानी वर्ण वर्ण यानी इनके नाम में सबसे पहला वर्ण किसमें आएगा, जैसे अ से शुरू है नाम, क से शुरू है नाम, प से शुरू है, यानी ये वर्ण क्रमानुसार जो पहले आएगा उसको पहले लगा दिया, जो बाद में आएगा उसको बाद में, यानी वर्ण को ध्यान में रखा, रचना काल को ध्यान में नहीं रखा, यानी काल समय को ध्यान में नहीं रखा। हो सकता है जो बाद के वर्ण वाला है उसने पहले रचना कर दी हो और जो पहला वर्ण वाला है उसने बाद में करी हो। तो इस तरह ये गड़बड़ क्या हुई कि इन्होंने वर्ण को ध्यान में रखा, वर्ण क्रमानुसार पद्धति को ध्यान में रखा और इसीलिए ये अगर देखें तो इसमें ठीक तरीके से कवियों को नहीं लिया गया। इसमें जो इनकी रचना है, तीन भागों में ये प्रकाशित हुई थी। पहला जो भाग है, ये अठारह ईस्वी में प्रकाशित हुआ, दूसरा अठारह ईस्वी में और तीसरा अठारह ईस्वी में प्रकाशित हुआ। इन्होंने अपने ग्रंथ में दो बातों का ध्यान नहीं रखा, एक तो काल के हिसाब से विभाजन नहीं किया और दूसरा विशेषताओं को भी ध्यान में नहीं रखा। लेकिन फिर भी ये ग्रंथ महत्वपूर्ण है। कारण क्या है? क्योंकि हिंदी साहित्य इतिहास लेखन परंपरा का ये पहला ग्रंथ है। यानी जो बहुत सी बातों को ध्यान में रखकर इन्होंने लिखा है इस ग्रंथ को, इसीलिए ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इससे पहले जो ग्रंथ हैं वो तो हम प्रमाणिक मान ही नहीं रहे, वो तो आरंभिक काल के हैं, उनको हम प्रमाणिक ही नहीं मान रहे। लेकिन ये प्रमाणिक है, परंतु इस ग्रंथ में इन्होंने कुछ कमियाँ छोड़ दी। इसके बाद दूसरा आता है शिव सिंह सेंगर। शिव सिंह सेंगर ने जो रचना की, शिव सिंह सरोज, ये इनकी पुस्तक है और इसकी रचना काल है अठारह सौ तिरासी ईस्वी। इसमें इन्होंने गारसा दतासी की परंपरा को ही आगे बढ़ाया। परंपरा कौन सी थी? वर्ण क्रमानुसार कवियों को शामिल इन्होंने किया और इसमें, इस ग्रंथ में इन्होंने लगभग नौ सौ अट्ठानवे कवियों का वर्णन किया है और इन कवियों के जीवन चरित्र और रचना काल की ओर संकेत भी किया है। कहीं कहीं उन्होंने इनकी कविताओं के उदाहरण भी दिए हैं। ये हिंदी, प्रथम हिंदी लेखक हैं या प्रथम भारतीय लेखक हैं जिन्होंने हिंदी साहित्य पर आधारित किसी ग्रंथ की रचना की है, यानी शिव सिंह सरोज जो इन्होंने लिखा है। उसके बाद आते हैं जॉर्ज ग्रियर्सन। देखिए जो जॉर्ज ग्रियर्सन है, ये एक महत्वपूर्ण लेखक है और इनकी रचना क्या है? The modern vernacular literature of Hindustan, जिसकी रचना इन्होंने की थी अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। इसमें एक नवीन परंपरा का इन्होंने प्रारंभ किया और वो क्या किया कि पहली बार इन्होंने कवियों और लेखकों आदि का काल क्रमानुसार वर्णन किया है। काल यानी समय अनुसार, समय जिसका पहली शताब्दी में है वो पहले, दूसरी शताब्दी में दूसरे, तीसरी शताब्दी में वो तीसरे नंबर पर, यानी काल को ध्यान में रखकर इन्होंने वर्ण को ध्यान में नहीं रखा, समय को ध्यान में रखा, यानी जो जिस समय काल में हुआ उसी हिसाब से क्रमानुसार उनका वर्णन किया है। नौ सौ बावन हिंदी कवियों को शामिल किया है अपने इस ग्रंथ में और युगीन प्रवृत्तियों यानी विशेषताओं जो उस युग की खासियत या विशेषता है, इसके साथ साथ जो परिस्थितियाँ हैं उनको भी ध्यान में रखते हुए रचनाओं का वर्गीकरण इन्होंने किया है। इसी कारण इन्होंने हिंदी साहित्य को तीन भागों में बांटा है। पहला जो प्रारंभ का काल है उसे इन्होंने चारण काल कहा है, चारण काव्य, यानी आदि काल को ये क्या कहते हैं, चारण काव्य। क्यों? क्योंकि इसमें रासो काव्य ज्यादा लिखा गया और ये किसने लिखा था, चारण कवियों ने, तो इसलिए इसको चारण काव्य कहा है।
दूसरा, इन्होंने भक्ति काल को धार्मिक काव्य कहा है, क्योंकि इस पर, इस काल में धर्म पर ही ज़्यादा कविताएँ की गई। रीति काल को इन्होंने दरबारी काव्य कहा है। दरबारी दरबारी काव्य अर्थात दरबार के लिए लिखा गया जो काव्य है, वो इन्होंने माना है। देखिए, इन्होंने अपने इस ग्रंथ में वैज्ञानिक पद्धति को अपनाया है और ये प्रथम लेखक हैं जिन्होंने साहित्य के इतिहास लेखन में वैज्ञानिक पद्धति को आधार बनाया है। वर्तमान समय में तो इसका हिंदी अनुवाद भी हो गया है, जिसे हम हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास के नाम से डॉक्टर किशोरी लाल ने इसका अनुवाद किया है। तो इसीलिए डॉक्टर ये जो जॉर्ज ग्रियर्सन है, इनका ग्रंथ the modern vernacular literature of Hindustan वैज्ञानिक पद्धति पर लिखे जाने के कारण ये हिंदी साहित्य इतिहास लेखन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका रखता है या महत्वपूर्ण भूमिका इसने निभाई है। इनके बाद है मिश्र बंधु। मिश्र बंधु तीन भाई थे, श्याम मिश्र, सुखदेव मिश्र और गणेश मिश्र। इसीलिए इन्हें मिश्र बंधु के नाम से जाना जाता है। इनकी जो रचना है मिश्र बंधु विनोद, चार भागों में विभाजित है ये। इसके जो तीन भाग हैं वो तो 1913 में प्रकाशित हुए और जो चौथा भाग है ये 1934 ईस्वी में प्रकाशित हुआ मिश्र बंधु विनोद। यानी तीन भागों में तो ये 1913 में प्रकाशित हुआ और इसका चौथा भाग 1934 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, ये आप ध्यान में रखेंगे। और इसमें इन्होंने लगभग पाँच हज़ार कवियों को लिया। अब तक हमने जितने भी जाने उसमें सबसे ज़्यादा कवि इन्होंने लिए। किसने किसने? मिश्र बंधु ने, मिश्र बंधु विनोद में। यानी पाँच हज़ार कवियों का वर्णन किया है, लेकिन कुछ ऐसे कवि हैं जो अज्ञात है, जिन्हें हम नहीं जानते, उन कवियों को भी इन्होंने शामिल किया। इन कवियों के बारे में ना तो जीवन का पता, ना इनकी पुख्ता प्रमाण मिलते हैं इनके ग्रंथों का, लेकिन फिर भी इन्होंने इसमें शामिल किया है। और कवियों के जीवन चरित्र के साथ साथ इन्होंने साहित्य के विविध अंगों पर भी प्रकाश डालने का प्रयास अपने काव्य में किया है। तीसरा जो काल है वो है विकास काल। विकास काल में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। इनकी जो पुस्तक है हिंदी साहित्य का इतिहास, जो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लिखी गई, ये इतिहास लेखन की एक महत्वपूर्ण पुस्तक है हिंदी साहित्य का इतिहास। इसमें इन्होंने कालक्रम के अनुसार तो विभाजन किया ही, इसके साथ साथ उनकी विशेषताओं को भी ध्यान में रखा। यानी आदि काल का नाम इन्होंने वीर गाथा काल दिया, क्योंकि इस समय में वीर काव्य लिखा गया, क्योंकि जो रासो काव्य है वो वीर काव्य है। अधिकतर, संपूरा नहीं कहूँगी मैं, लेकिन अधिकतर वीर काव्य है, यानी वीर गाथा काल, वीरता की गाथाओं का काल। पूर्व मध्यकाल, इसे भक्ति काल नाम दिया, क्योंकि इस काल में, यानी मध्य काल को इन्होंने दो भागों में बांटा है। पूर्व मध्यकाल को भक्ति काल नाम दिया और उत्तर मध्यकाल को इन्होंने रीति काल।
उसके बाद जो आधुनिक काल है, इसे इन्होंने गद्य काल कहा है। इसके वीरगाथा काल पर बहुत से विद्वान हैं जो सहमत नहीं हैं, क्योंकि इस समय में केवल वीरतापूर्ण काव्य की रचनाएँ ही नहीं गई गई की गई, बल्कि नीति को भी आधार बनाया गया और श्रृंगार परक रचनाएँ भी की गई थी। इसीलिए बहुत से विद्वान हैं जो इस पर मतभेद रखते हैं। इनके जो ये ग्रंथ है हिंदी साहित्य का इतिहास, इसमें इन्होंने वैज्ञानिक पद्धति को आधार बनाकर एक हज़ार कवियों का जीवन परिचय इसमें संकलित करने का प्रयास किया है। इसीलिए ये काफ़ी प्रसिद्ध ग्रंथ है जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। इसमें इन्होंने जो भक्ति काल है, इसको भी निर्गुण और सगुण के साथ साथ निर्गुण की दोनों काव्य धाराएँ जैसे ज्ञानाश्रय शाखा और प्रेमाश्रय शाखा, यानी जो ज्ञान पर आधारित है और जो प्रेम पर आधारित है, ये को किसकी है? ये निर्गुण भक्ति की। और जो सगुण भक्ति है, सगुण भक्ति में राम काव्य और कृष्ण काव्य। तो इस प्रकार से भक्ति काल का जो विभाजन इन्होंने किया है, वो निर्गुण और सगुण के माध्यम से किया है। इसके बाद अगर देखें तो इन्होंने अपने इस इतिहास ग्रंथ में आदिकाल को वीरगाथा काल तो नाम दिया ही है, इसके साथ साथ जो अन्य पूर्व परंपरा से जो संबंधित तत्व है उनको और जो स्रोत मिलते हैं उनकी इन्होंने उपेक्षा की है। लेकिन फिर भी क्योंकि इनका जो ये हिंदी साहित्य का इतिहास है, ये एक महत्वपूर्ण ग्रंथ वर्तमान समय में इसको इसकी बहुत महत्ता है और इसका अधिक इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि इसमें इन्होंने एक हज़ार कवियों को लिया है और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को भी अपनाया है। विकास काल में डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने जो ग्रंथ रचना की है वो है हिंदी साहित्य का इतिहास। 1930 ईस्वी में लिखी गई थी ये और इसमें कवियों की अपेक्षा उन विभिन्न कालों को साहित्यिक प्रवृत्तियों को स्पष्ट किया गया है। विभिन्न जो अलग अलग समय की साहित्यिक विशेषताएँ थी उसको स्पष्ट करने का प्रयास इन्होंने किया है और इन्हीं विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए हिंदी साहित्य का इतिहास 1930 ईस्वी में इसकी रचना इन्होंने की है। उसके बाद आते हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। इन्होंने हिंदी साहित्य लेखन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए तीन ग्रंथ लिखे हैं, जिसमें पहला है हिंदी साहित्य की भूमिका, दूसरा है हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, और तीसरा है हिंदी साहित्य का आदिकाल। ये हिंदी साहित्य लेखन परंपरा में इनके तीन महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं। द्विवेदी जी ने अपने इन ग्रंथों में देश की प्राचीन परंपराओं, संस्कृति तथा लोक परंपराओं के संदर्भ में अपने मौलिक विचार प्रस्तुत किए हैं। किसी की नकल इसमें नहीं है, बल्कि मौलिकता है, क्योंकि ये, ये मानते हैं कि जैसे बहुत से विद्वान ये मानते हैं कि जो भक्ति आंदोलन है या भक्ति का आगमन है ये इस्लाम के कारण हुआ, लेकिन ये ऐसा नहीं मानते। ये मानते हैं कि ये स्वाभाविक है और उस समय की जनता की मनोवृत्ति के आधार पर है। इसीलिए इसी प्रकार इन्होंने अनेक और भी अपने विचार जो मौलिकता से परिपूर्ण है वो प्रकट किए हैं हिंदी साहित्य के संदर्भ में।
इसके बाद है डॉक्टर रामकुमार वर्मा, इनका जो ग्रंथ है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, ये सन 1938 ईस्वी में लिखा गया। इसके सात प्रकरण हैं और ये सातों प्रकरण अलग अलग नाम से इन्होंने विभक्त किए हैं। जैसे पहला जो प्रकरण है उसको इन्होंने नाम दिया है संधि काल, जो दूसरा है उसे इन्होंने कहा है चारण काल, तीसरा जो प्रकरण है उसको इन्होंने कहा है भक्ति काल की अनुक्रमणिका, और जो चौथा है उसे भक्ति काल कहा है। पांचवें को इन्होंने प्रेम काव्य, छठे को राम काव्य और सातवें प्रकरण को कृष्ण काव्य नाम इन्होंने दिया है। इस तरह से सात प्रकरणों में हिंदी साहित्य का आलोचना, आलोचनात्मक इतिहास इन्होंने लिखा है, यानी इसमें सात प्रकरण हैं। उसके बाद है डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा, इनका जो ग्रंथ है हिंदी साहित्य, ये इस इस ग्रंथ में संपूर्ण साहित्य को इन्होंने तीन कालों में विभाजित किया है। पहले काल को आदिकाल कहा है, दूसरे को मध्यकाल और तीसरे को आधुनिक काल कहा है। नागरी प्रचारणी सभा जो कि काशी में है, इनका जो ग्रंथ है वो है हिंदी साहित्य का वृहद इतिहास, वृहद यानी बड़ा इतिहास, और ये 18 भागों में इन्होंने प्रकाशित करवाया है। ये आप ध्यान में रखेंगे कि हिंदी साहित्य का वृहद इतिहास 18 भागों में प्रकाशित करवाया है और इसमें हिंदी साहित्य लेखन की सैद्धांतिक और वैज्ञानिक विधियों का अनुसरण किया गया है और लगभग 100 से अधिक विद्वानों ने इसके लेखन में सहयोग दिया है, यानी 100 से ज़्यादा विद्वान हैं जिन्होंने इस पुस्तक को या इस ग्रंथ को लिखने में अपना सहयोग दिया है। इसके बाद देखें तो डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त की रचना है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, जो कि 1965 ईस्वी में लिखी गई। ये भी एक महत्वपूर्ण रचना है। डॉक्टर नगेंद्र का हिंदी साहित्य का इतिहास, ये जो ग्रंथ है हिंदी साहित्य का इतिहास, ये एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है शिक्षकों और विद्यार्थियों के लिए, यानी विश्वविद्यालयों और विद्यालयों में अध्ययन करने वाले जो विद्यार्थी हैं वो इसका इस्तेमाल अधिक करते हैं और इसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपनाया गया है लेखन परंपरा में। हिंदी साहित्य का इतिहास, ये ध्यान में आप रखेंगे कि ये वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित डॉक्टर नगेंद्र का ग्रंथ है। इसके बाद है डॉक्टर भागीरथ मिश्र, विकास काल में इन्होंने भी अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है और हिंदी साहित्य का इतिहास इनकी रचना है। उसके बाद है डॉक्टर बच्चन सिंह, इनकी रचना का नाम है आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास। इसमें भी इन्होंने वैज्ञानिक पद्धति को अपनाया है और उसी हिसाब से जो कवि हैं उनका यहाँ पर वर्गीकरण किया है। उसके बाद है डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी, इनकी रचना है हिंदी साहित्य और संवेदना का इतिहास। यहाँ हमने जाना कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन को तीन भागों में बांटकर हम उनके बारे में विस्तार से जानने का यहाँ पर हमने प्रयास किया है। लेकिन ये जो परंपरा है ये काफ़ी लंबी है और अब भी निरंतर वर्तमान समय में भी ये जारी है। लेकिन अगर वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार देखें या वैधता के अनुसार देखें तो जो फ्रेंच विद्वान गार्सा the तासी है, उनसे ये प्रारंभ हुई थी और आगे चलकर जॉर्ज ग्रियर्सन, शिव सिंह सेंगर, मिश्र बंधुओं ने इस परंपरा को आगे बढ़ाया। उसके बाद विकास काल में आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त, डॉक्टर नगेंद्र और जैसे यहाँ पर भागीरथ मिश्र हैं, डॉक्टर बच्चन सिंह हैं, डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी हैं, इन्होंने इस प्रक्रिया को, इस लेखन परंपरा को नवीन दिशा और दशा प्रदान की है। और जैसा कि मैंने ये बताया कि ये परंपरा आज भी निरंतर जारी है और बहुत से ऐसे लेखक भी हैं जो इस इन इस इतिहास लेखन को पुनर्लेखन, लेखन की आवश्यकता अनुभव करते हैं या मांग उठा रहे हैं कि दोबारा से इस पर विचार किया जाए और दोबारा से इनको लिखा जाए। वर्तमान समय में अगर देखें तो प्रांतीय भाषाओं में भी साहित्य इतिहास लिखे जा रहे हैं और अनेक प्रकाशित भी हो चुके हैं। तो इस तरह से हमने जाना कि जो हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा है, ये प्राचीन काल से प्रारंभ होकर वर्तमान समय में भी निरंतर ये प्रक्रिया जारी है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर इनके नाम और इनके ग्रंथों के नाम आपको याद करने होंगे और उनके बारे में आपको ये जानना होगा कि कौन सा वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है, कौन सा कालक्रमानुसार है और कौन सा वर्ण क्रम को ध्यान में रखते हुए लिखा गया है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपने बहुत अच्छे से इस वीडियो से अध्ययन करने में आपकी ये मदद करेगा। अगर ऐसा है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने कमेंट आप मुझे करते रहें ताकि मेरा उत्साह बना रहे और मैं आपको जल्दी से जल्दी नए से नए वीडियो भेज पाऊँ। बहुत बहुत धन्यवाद।